Welcome to our channel papanoofunart। तो आज की जो वीडियो है वो class-3 की मैथ की worksheet होगी। आपने बच्चों को घर पे कैसे मैथ की प्रैक्टिस करवानी है ताकि उनको जो मैथ के फॉर्मूलाज हैं, मैथ के टर्म्स हैं, फैक्ट्स हैं वो अच्छी तरह से याद हो जाएं। तो बच्चों को ऐसी worksheet जो है घर पे ज़रूर प्रैक्टिस करवाएं ताकि वो सिलेबस भी उनका अप टू डेट रहे और वो अकॉर्डिंग टू जो उनका क्लास में टेस्ट है, यूनिट टेस्ट है, एग्ज़ाम्स हैं फर्स्ट टर्म के, तो उनको भी वो पूरी अच्छी तरह से वो रिवीजन कर सकें। तो मेरी यही कोशिश रहती है कि बच्चों को अच्छे से अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करवाए जाएं सम्स और उनके एग्ज़ाम्स में जो मेथड्स हैं वो वाले प्रैक्टिस करवाए जाएं। तो स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देखते हैं तो प्लीज़ वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल papanoofunart पर विज़िट ज़रूर करें। तो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे फिलिंग द ब्लैंक्स। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स में सबसे पहले है द प्लेस वैल्यू। हमने प्लेस वैल्यू बतानी है कि 5 की इसमें से कौन सी प्लेस वैल्यू है, कौन सी जगह है। 5 के पीछे कितने आ रहे हैं, जैसे वन टेंस हंड्रेड थाउजेंड, तो यहाँ पर कौन सी प्लेस आ रही है, 500, ठीक है। तो प्लेस वैल्यू हुई उसकी 500। तो यहाँ पर फेस वैल्यू बतानी है। फेस वैल्यू सेम नंबर को ही एज इट इज़ हमने ऐसे लिख देना है, ठीक है। इसमें कोई ज़ीरो नहीं, हमने सिर्फ उसकी फेस वैल्यू। यहाँ देखो वन टेंस हंड्रेड्स एंड थाउजेंड, तो यहाँ पर टेंस पे आ रहा है पर हमने 7 ही लिखना है। 1 रुपी इज इक्वल टू कितने पैसे होते हैं, 100 पैसे। 1 आवर्स में कितने मिनट्स होते हैं, 60। 1 डे में कितने आवर्स होते हैं, 24। 1 किलो में कितने ग्राम्स होते हैं, 1000 ग्राम्स। इन इसमें टर्म इस नंबर्स में कितने नंबर प्लस करें कि इतना आंसर आ जाए, तो इन दोनों को माइनस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम साइड पर माइनस करेंगे, जो बड़ी टर्म है वो ऊपर लिखेंगे और आंसर आया हमारा 100। तो यहाँ पर अगर आपने रीचेक करना है तो इन दोनों को प्लस करके देख लेना है, तो इतना आंसर आता है तो, तो आपका ये वाला आंसर सही है। तो नेक्स्ट हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। इसका इजी फॉर्मूला यही है कि 0 को 0 के साथ मल्टीप्लाई किया, देन 5 6 का 30, ठीक है। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर 30, 3000, ठीक है। तो ए लाइन हैज़ कितने एंड पॉइंट्स होते हैं, लाइन के कोई एंड पॉइंट नहीं होता है, उसको जितना मर्जी आप एक्सटेंड करेंगे तो नो एंड्स पॉइंट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 है इसका, द 3 मीटर इज इज इक्वल टू कितने सेंटीमीटर होता है, 100 सेंटीमीटर, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टू है write the name of number names हम लिखेंगे। तो two thousand two thousand six hundred twenty three, two thousand six hundred twenty three, one thousand five hundred eighty four. ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं नंबर नेम्स के रिगार्डिंगली, तो इस ये वाले करवाने, बार बार करवाने का मकसद यही होता है कि बच्चों की स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं वो कम हो जाएं, बच्चों का जो टर्म्स हैं अच्छी तरह से याद हो जाएं, थाउजेंड हंड्रेड्स का प्लेस उनको अच्छी तरह से आ जाए। वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड बार बार प्रैक्टिस करवाएं, फाइव हंड्रेड एट्टी फोर, इससे उनको अच्छी तरह से लर्न हो जाएगा और उनकी मिस्टेक्स भी कम होगी। तो यहाँ पर है six hundred eight, six hundred eight. तो नेक्स्ट हमारा करेंगे write the successor and predecessors. तो सक्सेसर होता है आगे वाला और प्रीडेसेसर्स होते हैं पीछे वाले। तो यहाँ पर हम नंबर वन प्लस करेंगे और यहाँ पर नंबर वन घटाएंगे। तो two four three five is successor and two thousand four hundred thirty three is predecessors. Next है six thousand two hundred twenty nine and six thousand two hundred twenty seven. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है write the followings in Arabic numeral numbers. ठीक है, तो यहाँ पर रोमन नंबर्स दिए हुए हैं, इनको आप नॉर्मल काउंटिंग जो हमारी होती है नंबर की उनमें कन्वर्ट करेंगे। जैसे टू लाइंस है तो नंबर टू है, यहाँ पर ये जो वी है इसका मतलब होता है फाइव, फाइव में वन प्लस किए तो हो गए सिक्स, फाइव में अगर पीछे को है वन लगा हुआ तो उसमें से माइनस करेंगे that is four. X x x single x का मतलब होता है टेन और टू एक्स आ गए हैं तो twenty, ten ten thirty thirty four. ठीक है, यहाँ पर ten plus two is twelve, then thirty plus five thirty five, then nine. ठीक है, तो ये रोमन नंबर्स थे। तो नेक्स्ट हमारे हैं डॉजिंग टेबल्स। मिक्स टेबल्स बच्चों को ज़रूर ही करवाना, क्योंकि बच्चों को टेबल्स भूल जाते हैं, बार बार इसको प्रैक्टिस ज़रूर करवाएं और पेपर्स में भी ज़रूर ही आते हैं। तो नेक्स्ट हम करेंगे डॉजिंग थर्टीन फोर का फिफ्टी टू, ट्वेंटी फाइव का hundred, then thirty six, eleven ninety nine, fourteen five का सेवेंटी, फिफ्टीन सिक्स का नाइन्टी, एटीन टू का थर्टी सिक्स, नाइन नाइन का एट्टी वन, ट्वेल्व एट का नाइन्टी सिक्स, सिक्स सिक्सटीन थ्री का फोर्टी एट। तो बच्चों को जो मिक्स टेबल्स हैं बच्चों को ज़रूर ज़रूर प्रैक्टिस करवाएं, क्योंकि टेबल से सम भी सॉल्व करवाते हैं बाद में, पहले टेबल्स ही अच्छी तरह से बच्चों को आने चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मैच द फॉलोइंग्स करेंगे। मार्च, मार्च कौन सा मंथ है? Third month of the year. Next three sixty, three sixty six, three sixty six days क्या होता है? लीप ईयर, क्योंकि नॉर्मल ईयर में थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं। वन थर्ड, तो ये डायग्राम है, इसमें वन फिल किया हुआ है, टोटल बॉक्स है थ्री, तो वन थर्ड है ये। Saturday is a weekend, two forty five is quarter to three and ये आपको अभी रोमन नंबर करवाए थे तो इसका नंबर है थर्टी। ठीक है, तो नेक्स्ट करेंगे arrange the fraction, fractions in ascending order. तो सबसे छोटा कौन सा है? देखो इनके ऊपर वाले को हम न्यूमरेटर कहते हैं और नीचे वाले को डिनोमिनेटर कहते हैं। अगर आपके डिनोमिनेटर सभी के सेम हैं तो सिर्फ आपने ऊपर वाले को ही असेंडिंग ऑर्डर में आसानी से कर लेना है। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले छोटा है three, then four over eleven, seven over eleven and nine over eleven. ठीक है, ऐसे ही इसका नेक्स्ट है, इसमें से स-, इसके भी डिनोमिनेटर सभी सेम है, तो सबसे स्मॉल फिगर है four over fifteen, then six over fifteen, then seven over fifteen, then eight over fifteen. ठीक है, तो नेक्स्ट हम करेंगे denominator, sorry descending order. Descending order में भी सभी डिनोमिनेटर सेम है और सबसे बड़ा देखेंगे हम कौन सा है। सबसे बड़ा है ten over thirteen, then nine over thirteen, then eight over thirteen, then seven over thirteen. ठीक है, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर। देखो न्यूमरेटर ऊपर वाले को बोलते हैं और नीचे वाले को डिनोमिनेटर बोलते हैं और दोनों को फ्रैक्शन बोलते हैं। नेक्स्ट हम करेंगे फ्रैक्शन को फिगर्स में लिखना है। यहाँ पर डायग्राम है तो इसमें कितने हैं टोटल, वन टू थ्री फोर। तो टोटल को हम नीचे लिखेंगे और कितने फिल किए हैं, टू है, तो यहाँ पर two by four is the fraction हमारी बनती है। तो यहाँ पर कितने बॉक्सेस हैं, टू, और इनको कितना कलर किया है, वन, तो वन ओवर टू मतलब कि हाफ हमारा सेक्शन जो है डायग्राम का वो कलर्ड है। तो नेक्स्ट है कितने बॉक्सेस हैं, थ्री हैं और कितने कलर्ड है, टू, तो टू बाय थ्री डायग्राम जो है वो फिल है। तो ये फ्रैक्शन के सम्स बहुत ही इजी होते हैं और बच्चों को ज़रूर आप प्रैक्टिस करवाएं। नेक्स्ट है write this number in expanded form. बच्चों को बीच-बीच में आसान आसान वाले सम भी करवाएं ताकि उनका कॉन्फिडेंस लेवल है जो बढ़े, ताकि उनको ये ना लगे कि मुझे ये सम नहीं आते तो मुझे मैथ नहीं आता। बच्चों में अक्सर हो ही जाता है, तो आप बीच-बीच में ऐसे आप इजी सम्स भी डाल दें। यहाँ पर एक्सपेंडेड फॉर्म जो बच्चों को करवाई जाती है, तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे ones tens hundred and thousand. तो यहाँ पर थ्री थाउजेंड, seven hundred sixty and three. तो यहाँ पर भी सेम है five thousand eight hundred forty and two. तो ये सभी इनकी प्लेस वैल्यू है और इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है इलेवन। इलेवन में encircle the number which have eight in ones place. यहाँ पर आपने देखना है कि एट की वंस प्लेस कौन सी है। देखो ones, tens, hundred and thousand, जहाँ पर थाउजेंड है तो ये नहीं होगा। नेक्स्ट यहाँ पर भी इसका वंस टेंस पे है तो ये भी नहीं है। तो यहाँ पर इसकी वंस प्लेस है तो दिस इज़ द आंसर. ठीक है, तो यहाँ पर थ्री इन टेंस प्लेस, थ्री को देखना है कि टेंस प्लेस पे है कि नहीं। थ्री यहाँ पर आप, आपका थ्री हम देखेंगे ones, tens, hundred and thousand, तो यहाँ पर नहीं है। वंस टेंस तो यहाँ पर है, तो this is the right answer. और इस फिगर में भी थ्री वंस पे भी है, टेंस पे भी है, हंड्रेड और थाउजेंड। ठीक है, तो ये भी आंसर है इसका। तो नेक्स्ट हम करेंगे सम, सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ ये वाली टर्म्स को। देखो इस टर्म को ध्यान से देखना है कि यहाँ पर कोई साइन नहीं है। बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो फर्स्ट नंबर होता है, फर्स्ट फिगर होती है, उसके आगे कोई साइन नहीं होता और बाकी के आगे साइन प्लस माइनस का है। जो फर्स्ट नंबर पे है अगर उसके आगे माइनस है तो ठीक है, अगर उसके आगे कोई साइन नहीं है तो उसका मतलब होता है कि उसके आगे प्लस का साइन हो। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम करेंगे प्लस प्लस वाली को प्लस कर देंगे। ठीक है, तो जितना आंसर आएगा सेवन थर्टी आ गया है, sorry seven thirty is the answer. और माइनस हम करेंगे हंड्रेड, तो माइनस करके हमारा आ जाएगा सिक्स थर्टी आंसर। ठीक है, बहुत इजी सम होते हैं पर बच्चे जो थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं इनमें। तो ये थी हमारी आज की class-3 की worksheet. इसमें बच्चों को आपने घर पे कैसे प्रैक्टिस करवाना है, उनको एग्ज़ाम्स के लिए कैसे रेडी करना है और उनका सिलेबस कैसे अप टू डेट रखना है। ऐसी वीडियोस मेरे चैनल पर आती रहती हैं, तो बच्चों को ज़रूर प्रैक्टिस करवाएं। और, और भी सब्जेक्ट की वीडियो है, आप मेरे चैनल papanoofunart पर विजिट करके देख सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, thanks for watching, thank you.